हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आप सभी का UPITIINSTRUCTOR के इस यूट्यूब प्लेटफॉर्म पे। देखिए, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे कि CITS युवा समूह का जो ग्रुप है उसने ट्वीट किया हुआ है मिस्टर alokkumar जी को 12 घंटे पहले कि सर आप हम लोगों के सबसे अच्छे मार्गदर्शक साबित हुए हैं, अभी तक ITI अनुदेशक की शॉर्ट लिस्टिंग नहीं हो पाई है। तो इन्होंने पूछा है कि इसे जल्दी से जल्द जारी कराने की कृपा करें, क्योंकि सभी छात्र जो हैं वो इस दुविधा में हैं कि 17 जुलाई को एग्ज़ाम होगा या नहीं। क्योंकि आप सभी को पता होगा कि सप्लाई इंस्पेक्टर का भी एग्ज़ाम जो है 17 जुलाई को फिक्स किया गया है, लेकिन सप्लाई इंस्पेक्टर का जो फाइनल लिस्ट है, कट ऑफ है, वो जारी कर दी है। सेम उसी डेट में ITI instructor का भी एग्ज़ाम है, लेकिन अभी तक ऐसा कुछ भी देखने को नहीं मिला है। चूँकि सप्लाई इंस्पेक्टर का जो एग्ज़ाम है वो फाइनलाइज हो चुका है और उसकी डेट भी आ चुकी है, लेकिन प्रॉब्लम ये है कि ITI instructor के लिए ऐसा कुछ भी देखने को नहीं मिला है। इसी कारण बस सभी जो अभ्यर्थी हैं, एस्पिरेंट्स हैं, उन्होंने CITS समूह के द्वारा, युवा समूह के द्वारा जो भी मेल किया हुआ है उसका alokkumar जी ने रिप्लाई किया है। There is some issue in short listing, यानी कि शॉर्ट लिस्टिंग की जो प्रक्रिया है उसमें थोड़े बहुत इशू आ रहे हैं, इसीलिए that's why it's is taking time, इसीलिए थोड़ा समय लग रहा है। देखिए, अब यहाँ मेरे हिसाब से मेरी जो अजम्पशन है, अगर मैं उसकी बात करूँ और जहाँ तक नोटिफिकेशन में भी दिया हुआ है, तो अगर हम नोटिफिकेशन को फॉलो करते हुए चलते हैं तो जो CITS की शॉर्ट लिस्टिंग है वो पैट के थ्रू ना होकर अब CITS के बेसिस पे हो जाएगी। ITI की इंस्ट्रक्टर की जो शॉर्ट लिस्टिंग है वो CITS के बेसिस पर होगी, क्योंकि आपके नोटिफिकेशन में आप पेज 4 पर देख सकते हैं कि वहाँ क्लियर कट मेंशन कर रखा है कि ITI instructor के लिए जितने भी कैंडिडेट्स वैलिड होंगे उनकी शॉर्ट लिस्टिंग CITS के मार्क्स के अकॉर्डिंग की जाएगी। मेरे हिसाब से इसीलिए इसमें इतना वक्त लग रहा है, क्योंकि अगर उन्हें पैट के थ्रू नोटिस देना होता या शॉर्ट लिस्टिंग करनी होती तो अब तक पैट के थ्रू जो शॉर्ट लिस्टिंग है वो अवेलेबल हो चुकी होती, लेकिन ऐसा अभी तक देखने को नहीं मिला है, कोई भी लिस्ट नहीं आई है। तो मेरे हिसाब से जो मेरी एजम्पशन है वो यही है कि अब जो शॉर्ट लिस्टिंग है वो CITS के मार्क्स के अकॉर्डिंग ही देखने को मिलेगी। आयोग जो नोटिफिकेशन आयोग ने निकाल रखा है वो उसे ही फॉलो करेगा। अगर हम बात करें CITS की शॉर्ट लिस्टिंग की, तो देखिए जिन भी ट्रेड्स में जो वैकेंसी हैं, अगर उन वैकेंसी के पाँच गुने से ज़्यादा कैंडिडेट्स ने अप्लाई कर रखा है तो उन ट्रेड में पाँच गुने कैंडिडेट्स तक की शॉर्ट लिस्टिंग की जाएगी। लेकिन अगर हम बात करें फॉर्म फिलिंग की तो देखिए करीब तीस से पैंतीस हज़ार के अप्रॉक्सी फॉर्म भरे गए हैं। तो मेरे हिसाब से आयोग जो है इसमें थोड़ा बहुत इम्प्लीमेंट भी कर सकता है कि पाँच गुना ना बुला के सात या आठ गुना या दस गुना तक भी बुला सकते हैं, क्योंकि वो भी यही चाहते हैं कि मैक्सिमम से मैक्सिमम कैंडिडेट्स इसमें पार्ट ले सकें। अब बात करते हैं शॉर्ट लिस्टिंग की। तो देखिए सी I T S की जो शॉर्ट लिस्टिंग है, अगर आप मेरी बात मानें और मेरी जो एजम्पशन है उन्हें अगर हम देखते हैं तो मैं आपको बताऊँ कि जो शॉर्ट लिस्टिंग है वो मे बी कैटेगरी वाइज की जाएगी। अब प्रॉब्लम ये है कि नंबर ऑफ़ कैंडिडेट्स और नंबर ऑफ़ ट्रेड्स काफ़ी ज़्यादा हैं। अप्रॉक्सीमेट में मान के चलें करीब साठ ट्रेड जो हैं आईटीआई के इंस्ट्रक्टर के लिए वो दी गई हैं। अगर इन साठ ट्रेडों में शॉर्ट लिस्टिंग होनी है तो पर्टिकुलर प्रत्येक ट्रेड की शॉर्ट लिस्टिंग की जाएगी और उस ट्रेड में जितनी भी नंबर ऑफ़ सीट्स वैकेंट हैं उन्हीं वैकेंट सीट्स के अकॉर्डिंग ही मेरिट बनाई जाएगी। अब जैसे मान लीजिए अगर हम बात करते हैं इलेक्ट्रीशियन ट्रेड की, तो इलेक्ट्रीशियन में आईटीआई वालों के लिए अगर हम बात करें कि लगभग एक एजम्पशन है, सपोज़ करते हैं कि सौ सीटें आईटीआई के लिए हैं, तो देखिए सौ सीट्सों पे जो पाँच गुने कैंडिडेट बुलाए जाने हैं तो इसमें लगभग 500 कैंडिडेट्स की शॉर्ट लिस्टिंग की जाएगी आईटीआई के लिए। अब आईटीआई के लिए शॉर्ट लिस्टिंग के साथ साथ कैटेगरी वाइज भी शॉर्ट लिस्टिंग करनी पड़ेगी, जैसे कि जनरल की कैटेगरी, ओबीसी की कैटेगरी, ईडब्ल्यूएस की कैटेगरी, एससी एसटी की कैटेगरी, क्योंकि आपको एक पर्टिकुलर कैटेगरी में भी शॉर्ट लिस्टिंग करनी पड़ेगी। इसीलिए ये मान के चलिए कि ये जो एग्ज़ाम है मे भी चांसेस हैं कि पोस्टपोन हो जाए, क्योंकि जो शॉर्ट लिस्टिंग प्रक्रिया है वो काफ़ी टिपिकल हो चुकी है सी I T S की जो पाँच गुने बोलने की वजह से। और अगर ये डायरेक्टली पैट के थ्रू कराते हैं तो इससे अच्छा ही होगा, क्योंकि मैक्सिमम कैंडिडेट्स को बेनिफिट मिलेगा। लेकिन अगर ये सी I T S के थ्रू शॉर्ट लिस्टिंग करा रहे हैं तो आप ये मान के चलिए जितनी भी कैटेगरीज हैं, साठ कैटेगरीज हैं, साठ कैटेगरीज के अंतर्गत I T I की शॉर्ट लिस्टिंग अलग होगी, डिप्लोमा और बीटेक के लिए कैंडिडेट्स की शॉर्ट लिस्टिंग अलग होगी, और साथ ही साथ I T I के अंतर्गत जितनी भी ट्रेडें हैं उनमें कैटेगरी वाइज भी आपको शॉर्ट लिस्टिंग करनी पड़ेगी। जनरल के लिए अलग करनी पड़ेगी, ओबीसी के लिए अलग करनी पड़ेगी, एससी एसटी के लिए अलग, ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट्स के लिए अलग। तो ये एक बड़ा जो है मसला हो सकता है आयोग के लिए। इसी वजह से जो है शॉर्ट लिस्टिंग काफ़ी लेट हो रही है।
और मे भी चांसेस हैं कि इसी अगर एजम्पशन के अकॉर्डिंग शॉर्ट लिस्टिंग कराई जाएगी तो आप ये मान के चलिए कि आपका जो एग्ज़ाम है वो मे बी पोस्टपोन्ड हो सकता है। देखिए, ये सिर्फ एक अजम्पशन है जो मेरा दिमाग कह रहा है, क्योंकि अभी तक आपकी शॉर्ट लिस्टिंग नहीं हुई है और अगर उन्हें डायरेक्टली एग्ज़ाम कराना होता पैट के थ्रू तो सिर्फ जो आपका ए एन एम का नोटिफिकेशन था उसमें थोड़े बहुत ही चेंजेस करने होते कि जिनके ज़ीरो या ज़ीरो प्लस मार्क्स हैं वो सारे के सारे छात्र एग्ज़ाम देने के लिए वैलिड हैं। लेकिन ऐसा अभी तक कुछ भी देखने को नहीं मिला है। तो अभी जो मेरा माइंडसेट है वो यही कह रहा है कि आपकी अगर जो शॉर्ट लिस्ट है अब आपको सी I T S के थ्रू देखने को मिलेगी और अगर सी I T S के थ्रू शॉर्ट लिस्ट हो रही है तो इसमें काफ़ी टाइम लगेगा और ये मान के चलिए जो मेरिट होगी वो 70 और 70 के प्लस भी आपकी जो मेरिट है सी I T S की वो जा सकती है। लेकिन अगर इसमें बेनिफिट की अगर हम बात करें तो कैटेगरी वाइज अगर शॉर्ट लिस्ट होती है तो आप ये मान के चलिए 60 और पैंसठ प्लस परसेंटेज वाले कैंडिडेट्स को भी मौका मिल सकता है। तो यही अजम्पशन थी, यही आपको बताना था इस वीडियो में। तो आप वीडियो को अगर समझ रहे हैं, आपकी चीज़ें समझ में आ रही हैं तो लाइक ज़रूर करें, क्योंकि काफ़ी दिमाग लगाना पड़ता है हर चीज़ के लिए और काफ़ी हट के सोचना पड़ता है। अगर आपको वीडियोस पसंद आई तो वीडियोस को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और चैनल की जो वीडियोस हैं आप उन्हें शेयर भी कर सकते हैं अपने कलीग्स के साथ, अपने फ्रेंड्स के साथ। और मैं आपको बताना चाहूँगा जो भी कैंडिडेट्स चैनल पर नए हैं, जिन्होंने अभी सब्सक्राइब नहीं किया है, मैं उन्हें बता दूं कि आप प्लीज़ सब्सक्राइब भी कर लीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस करें। और मैं ये भी बताना चाहूँगा कि जो भी कैंडिडेट चैनल पर नए हैं, मैंने काफ़ी सारा कुछ सिलेबस जो है आपका कवर अप करा रखा है। आप प्लेलिस्ट में जाकर अपने UPITIINSTRUCTOR से रिलेटेड सिलेबस को कवर कर सकते हैं। चैनल से जुड़े रहें, चैनल को सपोर्ट करते रहें। Thank you so much, good day.